पारिजात का पौधा घर के किस दिशा में लगाना चाहिए? पारिजात जिसे हर श्रृंगार के नाम से भी जाना जाता है, इसका पौधा लगाने से घर के कई वास्तु दोष दूर हो जाते हैं और ये पौधा मानसिक शांति भी देता है। पारिजात का पेड़ एक धार्मिक पेड़ है। पौराणिक कथाओं के अनुसार यह पेड़ समुद्र मंथन के दौरान निकला था और इसे वैकुंठ लोक में जाकर लगाया गया था। इस पेड़ को लेकर एक और मान्यता है कि इस पेड़ पर स्वयं माता लक्ष्मी और नारायण का वास होता है। साथ ही इस पेड़ को स्त्री का एक सुंदर स्वरूप भी माना गया है। माना जाता है कि ये पेड़ शरद के मौसम में और दुर्गा पूजा से पहले फूल देना शुरू करते हैं, इसे देवी पक्ष कहा जाता है। इसलिए माना जाता है कि इस पेड़ और इसके फूलों के साथ दुर्गा देवी की शक्तियाँ भी होती है। साथ ही पारिजात के फूलों को भगवान भोलेनाथ पर भी चढ़ाया जाता है ताकि शिव और शक्ति की साथ में उपासना हो सके। तो आइए आज आपको हम बताते हैं कि इस वृक्ष को लगाने का सही दिन, सही समय क्या है। पारिजात का पेड़ आप किसी भी शुक्रवार या फिर सोमवार को लगा सकते हैं। ये दोनों ही देवी पक्ष का दिन है जिसमें देवियों की पूजा होती है। वैसे शुक्रवार की शाम को पारिजात का पेड़ लगाना सबसे सही समय और शुभ माना जाता है। ऐसा इसलिए कि ये दिन लक्ष्मी का दिन होता है। पारिजात का पेड़ उत्तर की दिशा में लगाना सबसे शुभ माना जाता है। ये शांति और समृद्धि की दिशा मानी जाती है। इस दिशा में इस पेड़ को ऐसे लगाएँ कि सूर्य की रोशनी सुबह उठते ही इस पर पड़े, यानी कि उत्तर पश्चिम की दिशा। पारिजात का पेड़ लगाने से बहुत सारे फायदे हैं। ये जहाँ समृद्धि की दिशा है, वही एक घर के नेगेटिव एनर्जी को कम करने में भी मददगार है। इसके अलावा ये घर के लोगों को मानसिक शांति देते हैं और दीर्घायु करते हैं। साथ ही इस पेड़ को लगाने से घर के सभी वास्तु दोष दूर हो जाते हैं। आप इसे घर के आगे लगा सकते हैं, अपने मंदिर के पास रख सकते हैं और साथ ही अगर आप चाहें तो इस वृक्ष को आप छत पर भी लगा सकते हैं।